कितने सारे ताव के लो फ्रेंड्स राधिराधी जैमातादी तो फ्रेंड्स बताईए कैसे हैं आप सब लोग मैं हूँ बिलकुल ठीक और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बहुत-बहुत-बहुत अच्छे होंगे और देखे अभी मौनसुन शुरू हो चुका है और यहां पे तो मौसम ऐसा होता है कि दो मिनट में बारिश और दो मिनट में धूप अभी थोड़ी देर पहले बारिश लगी थी काफी जोरकी और देखे अब लग रही है धूप हिमाचल में हर जगा ही ऐसा है हिमाचल का मौसम बहुत ही अच्छा रहता है कब बारिश और कब दूप कोई पता नहीं होता और बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा मौसम होता है तो अभी देखे दूप निकल चुकी है और हम घूम रहे हैं बार और आपको पतार चली गया आप लोगों को तो फ्रेंड रखिए यहां पे गर्मी का बिल्कुल भी आइसास नहीं होता है यहां पे बहुत ही प्यारा मौसम है और धूप भी खिलती है तो भी इतने ज्यादा गर्मी नहीं होती है यहां पे और अभी बादल भी है बीच-बीच में क्या है झाल झाल तो देखिए यह है एपल का पेड़ इसमें एपल लगे हैं और यहां पर लगे हैं अख्रोट यह देखिए यह अख्रोट का पेड़ है और इसमें काफी ज्यादा अख्रोट लगे हैं और अख्रोट का हर चीज़ का यह होता है कि एक साल में कम फसल होती है और एक साल में ज्य जादा फसल होती है तो यह देखे इस बार अखरोट काफी जादा लगे वे हैं पिछली बार थोड़े कम थे तो इस बार काफी जादा है और यह पूटा पेड़ जो है यह भरावाया अखरोट से और इसकी हाइट भी इतनी जादा है कि यह मिकालने मुश्किल चले जाते हैं और यह देखे उपर भी छोटे चोटे दो पेड़ हैं आपल के और इन में तो बस एक दो एपल लगे हैं सिरफ दो दो एपल लगे हैं सारे पेड में और यह खुमानी का पेड म्माणी अभी खतो धीलिए और तो अभी खता हो चेμο से हैं और पारिश की वaci से यह पूरा बह चुका है पानी मैंते हैं यह पॉरूर पड़ताव चेल से और फिर पानी निकलता है तो अभी बंद हो चुक्किया उसको पूलना पड़ेगा अभी मैं देखती हूं को और ये बहुत दूर है और पानी में उतरना पड़ेगा इसके लिए तो उतर जाबते हैं पानी में पानी में तो नी मनानी ये जर बहरावा पूरा लेंटर पूरा भरावा है यां लेंटर ये देखिए फ्रेंट्स ये पानी पूरा निकल गया और ये रूका पड़ा था कूड़े की वज़े से ये कूड़े की वज़े से रुका पड़ा था पानी रहने दे जाने दे उसको तो फ्रेंट्स देखिए यहां पे लगी है बीन्स और ये चोटे-चोटे पौदे हैं इसमें काफी सारी बीन्स लगी है ये देखिए सबजी तयार हो चुकी है और आजकल के मौसम में चारो तरफ हरा हरा बहुत ही अच्छा लगता है चारो तरफ हर्याली दिखाई देती ह तो ये वीडियो थोड़ी सी चोटी बनी है कि एक वीडियो मैंने भाई के सौंकी बनाई थी और उसमें आप सब लोगों ने दिल खोल के लाइक और शेयर किया है और बहुत अच्छे-च्छे कमेंट किये हैं जिससे मेरे भाई को बहुत होसला मिला है तो इसके लिए आप स हुआ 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 है